ऐसा गांव जहां पर रूस की सेना 40 दिनों तक रही और उन्होंने फार्म हाउस को, पशुओं को बांधने की जगह होती है, उसे हेडक्वार्टर में तब्दील किया था। इतना ही नहीं, अपने बड़े बड़े हथियारों को भी उस जगह पर रखा था। आपको लेकर चलते हैं और दिखाते हैं कि कैसा था ये हेडक्वार्टर और कैसी थी 40 दिनों तक रूसी सैनिकों की जिंदगी। ये जो आप रास्ता देख रहे हैं, यहाँ से जो रूसी टैंक हैं और अन्य वाहन हैं, उनके जाने के निशान, टायरों के निशान आपको दिख जाएंगे। पहियों के निशान आपको यहाँ पर देखिए मार्किंग नजर आ जाएगी। और अंदर जिस प्रकार से रेत पर निशान पड़े हुए हैं, ऐसा लग रहा है कि यहाँ कई वाहन खड़े हुए थे। और हम अंदर जैसे ही दाखिल होते हैं, हमें चारों तरफ परिसर देखिए, यहाँ पशु बांधे जाते थे, यहाँ पर बकरियां, भेड़ बांधी जाती थी, लेकिन सभी पशुओं को यहाँ से मारकर भगा दिया गया था और रूसी सेना ने इसे कब्जा कर लिया था। यहाँ देखिए गद्दा गद्दा बिछा हुआ है, यहाँ पर रूस की सेना बैठती थी। जगह जगह चेयर रखे हैं और यहाँ पर ओढ़ने के लिए बहुत सारे कंबल यहाँ पर पड़े हुए हैं। जगह जगह लकड़ियाँ जलाई गई हैं, लकड़ियाँ लकड़ियों के टुकड़े आपको मिल जाएंगे। और ये हरे रंग के जो पैकेट्स हैं, वो हरे रंग के पैकेट्स रूसी सैनिकों के खाने के पैकेट्स होते हैं, जो कि आपको जगह जगह देखने को मिल जाएंगे। यहाँ तक कि बुलेट के इस्तेमाल रखने के लिए या अपने सामान रखने के लिए जो बेल्ट होते हैं, ऐसी चीज़ें भी यहाँ पर मिल जाएंगी। ये देखिए शेल्स कितने सारे हैं यहाँ पर। इस पूरे परिसर में निगाहें डालें तो कंकड़ पत्थर कम नजर आते हैं, इस प्रकार के शेल्स ज़्यादा नजर आ रहे हैं। सिर्फ और सिर्फ ये शेल्स हैं, खोखे हैं यहाँ पर पड़े हुए हैं। और इस प्रकार से यहाँ पर गोलाबारी हुई होगी, बमबारी हुई होगी। और इन तस्वीरों को देखकर हम आकलन कर सकते हैं, अनुमान लगा सकते हैं। थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और मेरे कैमरामैन आसिफ ये दिखाएं तस्वीर। यहाँ देखिए, ये आपने देखा होगा ए के फोर्टी सेवन में या ऐसे राइफल्स में इस प्रकार से इस्तेमाल होता है बुलेट्स का। और देखिए बुलेट्स के जो शेल्स हैं, खोल हैं, वो सब कुछ यहाँ पर पड़े, कितने सारे यहाँ पर पड़े हुए हैं बुलेट्स के खोल। जगह जगह यहाँ पे बुलेट्स के खोल खोल पड़े हुए हैं और बहुत सारे तो जिंदा कारतूस भी हमको यहाँ पर नजर आ रहे हैं। एक्टिव हैं ये, बहुत सारे बुलेट्स यहाँ पर जगह जगह फैले हुए हैं पूरे परिसर में। यहाँ पर रूस की सेना थी और देखिए पहियों के निशान, गाड़ियों के पहियों के निशान थे। यहाँ यूक्रेनी सेना बता रही थी कि पशुओं को बांधने की जगह थी यहाँ के गांव के लोगों की, लेकिन जब रूस की सेना यहाँ दाखिल हुई तो उन्होंने फायरिंग की, बमबारी की और पशुओं को यहाँ से भगा दिया और इस इलाके को, इस जगह को, तबेले को हम कहें या अस्तबल को अपने कब्जे में ले लिया। और कब्जे में लेने के बाद में यहाँ पर अपना एक बेस सेटअप कर दिया। देखिए वहाँ पर कुछ बिछाने की जगह है, सोने की जगह है, लकड़ी के गत्ते लगाए गए हैं, पोजीशन लिया जा सकता है। और ये देखिए, ये जिसमें हथियार आते हैं, जिन लकड़ियों में जिन लकड़ियों में हथियार आते हैं उसमें रेत और मिट्टी भर दी गई है ताकि यहाँ से पोजीशन लिया जा सके। और यहाँ देखिए ये जो डब्बे हैं, जिन डब्बों में सामान लाया जाता है, कारतूस होता है, खाने की चीज़ें होती हैं, ऐसे डब्बों में देखिए रेत भर दिए गए हैं ताकि यहाँ से एक बैरिकेड बनाया जाए या पोजीशन लिया जा सके। आइए आइए आसिफ आगे दिखाते हैं आपको। यहाँ देखिए तमाम जो हथियार लाने के डब्बे होते हैं, उसका इस्तेमाल किस प्रकार से किया गया है। रूसी सैनिकों के उपयोग के सामान जगह जगह फैले हैं, बिखरे हैं। ये देखिए उनका रूसी सैनिक का जैकेट है ये ये उनके जूते हैं, बहुत सारे जूते यहाँ पर पड़े हुए हैं। रूसी सैनिकों के यहाँ पर जैकेट पड़े हुए हैं, उनके इस्तेमाल की चीज़ें पड़ी हुई हैं। ये देखिए यहाँ पर बहुत सारे जूते हैं, यहाँ पर जैकेट पड़े हुए हैं, उनके बेल्ट पड़े हुए हैं, कुछ का जो पैच होता है वो यहाँ हमें नज़र आ रहा है। और ये जो जगह देख रहे हैं, यहाँ पर पशुओं को बांधने की जगह थी, लेकिन बहुत सारे पशु यहाँ पर मरे हुए हैं। कुछ पशुओं को यहाँ लगता है मिट्टी से ढका गया है, लेकिन अभी भी पूरे इस परिसर में पशुओं का गंध आ रही है। ये आप उस जगह पर देखिए, यहाँ पर बहुत सारे पशु यहाँ पर मरे हुए हैं। कुछ पशुओं को मारकर भगा दिया गया था और कुछ पशु यहाँ अभी भी यहाँ पर पड़े हुए हैं। थोड़ा आगे आपको लेकर चलते हैं और दिखाते हैं रूसी सैनिकों का पार्टी अड्डा। रूसी सैनिक पार्टी कहाँ किया करते थे और उनके बड़े अधिकारियों की जगह कौन सी थी, वो तस्वीर बड़ी दिलचस्प है। ये देखिए, यहाँ से हम पहले आपको दिखाते हैं। ये आपको छाता जो नजर आ रहा है, ये एक तरह का प्रतीक है कि यहाँ वरिष्ठ अधिकारी आएंगे और जिस प्रकार से इसे घेरा गया है तो ये एक प्राइवेसी के लिए भी हम कह सकते हैं इस्तेमाल किया गया होगा, मीटिंग के लिए या अन्य कारणों के लिए। और आपको दिखाते हैं यहाँ पर अंदर क्या कुछ है। जो गाड़ियों के सीट होती है उसको उखाड़ कर यहाँ पर बैठने की जगह बनाई गई और ये देखिए पार्टी की जगह है। यहाँ देखिए, ये लकड़ी का गत्ता इस्तेमाल करके यहाँ बैठने की जगह बनाई गई है। एक यहाँ टूटा हुआ सोफा है जिसको यहाँ बैठने की जगह बनाई गई है। ये बीच में किचन जैसा बनाया गया है, यानी कुकिंग हो सकती थी। ये उनका कलछुल बोल सकते हैं, ये खाना बनाने का चूल्हा बोल सकते हैं। यहाँ पर खाना बनाया जाता था। यहाँ कोने कोने यहाँ पे सिपाही बैठते होंगे। वहाँ देखिए अभी भी जानवर, कई पशुओं के शव यहाँ पर पड़े हुए हैं। और यहाँ देखिए चम्मच तक है यहाँ पर खाने पीने के लिए। ये चीज़ें भी यहाँ पर इन्हें मिल गई। और इस तरह से ये पार्टी की जगह है, बैठने की जगह है। और आपको बता दें कि बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर हैं। देखिए कुछ मैगजीन्स हैं जो कि एडल्ट मैगजीन हैं, हम इससे दिखाना नहीं चाहेंगे। और ये मैगजीन्स यहाँ पर पड़ी हुई हैं। साथ ही साथ ये देखिए यहाँ भी मैगजीन पड़ी हुई है। ये एडल्ट मैगजीन यहाँ पे बहुत सारी पड़ी हुई है। और यहाँ देखिए जगह जगह रूसी सैनिकों के हेलमेट, जैकेट, खाने की चीज़ें, तमाम चीज़ें यहाँ पर पड़ी हुई हैं। तो ये एक प्राइवेट सा जगह बनाया गया है, निश्चित तौर पर किसी वरिष्ठ अधिकारी के लिए बनाया गया होगा, यहाँ के जो कमांडर होंगे उनके लिए बनाया गया होगा, लेकिन ये इनका अड्डा है। पर इस अस्तबल का इस्तेमाल, इस पशुओं को बांधने की जगह का इस्तेमाल किस प्रकार से किया गया, आप इससे कल्पना कर लिए कि रूसी सैनिकों ने कितनी तैयारी कर रखी थी और 40 दिनों तक इस जगह का इस्तेमाल किया ताकि यहाँ से वो अपने हमले की योजना बना सके और आसपास के इलाकों में, आसपास के गांवों में हमला कर सके, शहरों की ओर हमला कर सके और जो यूक्रेनी सेना यहाँ से गुजरे रूसी सैनिकों को रोकने के लिए तो उनको रूसी सैनिक जवाब दे सके।
ਪੰਜਾਬ ਤੇ ਪੰਜਾਬੀਅਤ ਦਾ ਪਰਛਾਵਾਂ, ਪੰਜਾਬੀ ਸਾਡੀਆਂ ਬਾਵਾਂ। ABP Sanjha ਹੁਣ ਦੇਖੋ ਆਪਣੇ ਟੀਵੀ ਸਕਰੀਨ ਤੇ ਟਾਟਾ ਪਲੇ ਚੈਨਲ ਨੰਬਰ 1929 ਤੇ। ABP Sanjha ਦੇਖਣ ਲਈ ਆਪਣੇ ਕੇਬਲ ਆਪਰੇਟਰ ਨੂੰ ਅੱਜ ਹੀ ਸੰਪਰਕ ਕਰੋ। ABP Sanjha, ਜੋਸ਼, ਜਜ਼ਬਾ, ਜਨੂੰਨ।